हेलो एवरीवन, कैसे हैं फ्रेंड्स आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सभी अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। मैं हूँ आपके दोस्त काव्या, लेके आई हूँ फिर से आपके लिए एक नया वीडियो। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं tulsiplant के बारे में। आप जो देख रहे हैं ये भी एक तुलसी का ही प्लांट है और इसको मैंने शीट से ग्रो किया है। आप देख सकते हैं कि कितने सारे इसमें न्यू न्यू प्लांट्स आ चुके हैं। तुलसी का पौधा हिंदू धर्म में काफ़ी पवित्र माना जाता है और इसकी पूजा भी की जाती है। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि तुलसी के पौधे को घर में किस तरह से हम लगा सकते हैं और इससे हमें क्या-क्या फ़ायदे मिल सकते हैं। सारा कुछ आपको जानकारी दूंगी इस वीडियो में, बने रहिए एंड तक। दोस्तों, इस प्लांट को आप दो तरीके से लगा सकते हैं। चाहे तो आप इसको कटिंग से लगा सकते हैं। कटिंग से लगाने के लिए पहले आपको इसकी कटिंग पानी की बॉटल में लगानी चाहिए। पानी में ग्रो करने के बाद जब उसमें रूट्स आ जाएं तब आपको उसको सॉइल में लगाना चाहिए, तो बहुत आसानी से इस प्लांट को आप ग्रो कर पाएंगे। और दूसरा, आप इसको शीट से ग्रो कर सकते हैं या फिर आप इसको नर्सरी से भी परचेस कर सकते हैं। इसके सीड्स इसी प्लांट पर बनते हैं। काफ़ी सारी मजरी इस पर बनती है। उसको आप अपने हाथों की हथेली से हल्का सा मसल कर और किसी भी मिट्टी में बिखेर दें, बहुत सारे प्लांट्स आपको मिल जाएंगे। आपको जो प्लांट दिख रहा है ये भी मैंने शीट से ही ग्रो किया है। काफ़ी सारे प्लांट इसमें हैं और मैंने कई सारे प्लांट ट्रांसफ़र भी कर लिए हैं। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने अलग-अलग कुछ प्लांट लगा दिए हैं, बाकी मैंने उसी में छोड़ दिए हैं, उसी बड़े पॉट में। और कुछ प्लांट को मैंने अलग-अलग डिवाइड करके लगा दिया है। और इसको बुशी बनाने के लिए आपको टाइम टाइम पर इसको पिंच करते रहना चाहिए।
तुलसी का सूखना अच्छा
नहीं माना जाता है। कई लोगों की तुलसी सूख जाती है, अशुभ होता है तुलसी का सूखना, तो इसको आप थोड़ी सी केयर के साथ हमेशा हरा भरा रख सकते हैं। चलिए आपको बताती हूँ कि आप इसकी देखभाल कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मिट्टी की बात करते हैं कि आपको इस प्लांट के लिए मिट्टी कैसी बनानी चाहिए। मिट्टी बनाने के लिए आप एक हिस्सा गार्डन सॉइल लीजिए, एक हिस्सा आपको उसमें कोई भी जो आपके पास कंपोस्ट है उस कंपोस्ट का यूज़ कीजिए और थोड़ा सा आप उसमें एक हिस्सा रिवर सैंड मिला लीजिए या फिर कोकोपीट। कोकोपीट या रिवर सैंड का उपयोग इसलिए किया जाता है ताकि हमारी मिट्टी में अच्छे से नमी बनी रहे, क्योंकि केवल अगर हम गार्डन सॉइल का ही यूज़ करते हैं तो उससे हमारी मिट्टी की जो सतह होती है वो जम जाती है, जिससे कि पूरे प्लांट की मिट्टी काफ़ी सख्त हो जाती है। मिट्टी सख्त होने से हमारे प्लांट को न्यूट्रिशन नहीं मिल पाते। जो भी हम कंपोस्ट डालते हैं या कोई फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं वो पूरी तरह से मिट्टी में ऑब्जर्व नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से हमारा प्लांट पूरी तरह से न्यूट्रिशन नहीं ले पाता। तो मिट्टी में आपको रिवर सैंड या कोकोपीट ज़रूर यूज़ करना चाहिए। दूसरे नंबर पर बात करते हैं कि आपको इसके लिए पॉट कैसा लेना है। दोस्तों, आप इसको छोटे से छोटे पॉट में भी ग्रो कर सकते हैं।
ज़रूरी नहीं है कि आप इसके लिए बहुत बड़ा पॉट यूज़ करेंगे, छोटे से पॉट में भी ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। आप देख सकते हैं कि मैंने भी छोटे से बॉटल में इसको लगा रखा है। कोल्ड ड्रिंक की जो दो लीटर की बॉटल्स होती हैं वही ये बॉटल है और काफ़ी अच्छे से मेरा प्लांट इसमें ग्रो कर रहा है। तो आपको केवल ड्रेनेज होल का ख्याल रखना है, किसी भी पॉट को चाहे छोटा ले रहे हैं या बड़ा ले रहे हैं आप, लेकिन बस उसमें ड्रेनेज होल अच्छे से बनाइए, क्योंकि बिना ड्रेनेज होल के कोई भी प्लांट ज़्यादा दिन तक सर्वाइव नहीं कर सकता। अगर ड्रेनेज होल अच्छा नहीं होता है तो इससे हमारे प्लांट्स की रूट्स ख़राब हो जाती हैं, जिससे कि धीरे धीरे हमारा प्लांट ख़राब हो जाता है। तुलसी को घना बनाने के लिए इस तरह से आपको टाइम टाइम पर उसकी पिंचिंग करती रहनी चाहिए, ताकि आपका पौधा काफ़ी बुशी और घना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि छोटा सा ही प्लांट कितना बुशी है, कितना घना है। टाइम टाइम पर इसकी पिंचिंग करते रहें। तीसरे नंबर पर बात करते हैं कि इस प्लांट को हमें कहाँ रखना चाहिए। दोस्तों, इस प्लांट को आप धूप में रख सकते हैं, इस प्लांट को आप ब्राइट लाइट में रख सकते हैं, किसी भी जगह यह प्लांट आसानी से सर्वाइव कर लेता है। तीस चौथे नंबर पर बात करते हैं कि हमको इसे कौन सा कंपोस्ट देना चाहिए। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट है, आपके पास काउडन कंपोस्ट है, गोबर की खाद है, कोई भी खाद आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। पाँचवें नंबर पर बात करते हैं कि इस प्लांट को पानी कितना चाहिए, कितनी नीड इसकी पानी की होती है। तो दोस्तों, अगर आपने इस प्लांट को ऐसी जगह पर रख रखा है जहां ये डायरेक्ट सनलाइट में रहता है पूरे दिन, इस पर काफ़ी ज़्यादा धूप पड़ती है, तो आप इसमें मॉर्निंग में और इवनिंग में दो टाइम पानी डाल सकते हैं। लेकिन अगर आपने इसे ऐसी जगह पर रखा हुआ है जहाँ पर इसको ब्राइट लाइट ही मिलती है और मिट्टी में इसकी नमी बनी रहती है, तो आप दिन में एक बार पानी ज़रूर डालें इसमें। सर्दी के दिनों में आपको हर तीसरे दिन में इसमें पानी डालना चाहिए, क्योंकि सर्दी में हमारे प्लांट्स में हमेशा मिट्टी नम रहती है, तो इतनी ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तुलसी के प्लांट्स पर अगर कभी-कभी कीड़े लग जाते हैं तो उस पर आप कीटनाशकों का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि लोग इन्हें खाने में भी उपयोग करते हैं। चाय में इसका उपयोग किया जाता है या फिर इसको काढ़ा बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, तो किसी कीटनाशक का उपयोग करने से लोग झिझकते हैं। लेकिन आप नीम ऑयल का स्प्रे इस पर कर सकते हैं। एक बॉटल में दो चम्मच आपको यूज़ करना है और अच्छे से अपने प्लांट पर स्प्रे कर दीजिए। इससे आपके प्लांट पे कोई बुरा प्रभाव भी नहीं पड़ेगा और आपकी तुलसी हरी भरी रहेगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे तुलसी के उपयोग के बारे में और इसके फ़ायदों के बारे में। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिल सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलूंगी जल्दी ही एक नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए लेती हूँ आपसे विदा। Bye bye friends, take care.